भारत और चीन के विदेश मंत्रियों के बीच मास्को में हुई बातचीत के बाद से सीमा पर तनाव कम होने की आस जगी है। सीमा विवाद को लेकर बीते चार माह से आक्रामक रुख अपनाए चीन को बातचीत की मेज पर लाने में भारत ने कूटनीतिक स्तर पर प्रयास किया। अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया के साथ ही फ्रांस समेत दुनिया के कई अहम देशों का समर्थन हासिल किया और इस समर्थन के कारण चीन पर दबाव बढ़ा, जिसकी वजह से दोनों नेताओं के बीच पाँच पॉइंट्स पर सहमति बनी है। इस सहमति में पहला पॉइंट था, बॉर्डर के इलाकों में मौजूदा स्थिति किसी के हित में नहीं है। दोनों देशों के जवानों को बातचीत जारी रखते हुए तेजी से डिसएंगेजमेंट यानी विवादित इलाकों से सैनिक हटाने का काम करना चाहिए और एक दूसरे से तय दूरी रखते हुए तनाव कम करना चाहिए। दूसरा पॉइंट था कि रिश्तों को आगे बढ़ाने के लिए दोनों देशों के नेताओं के बीच पहले जो एक राय बनी थी उसी से गाइडेंस लें और मतभेदों की वजह से तनाव न करें। तीसरा पॉइंट, दोनों देशों को सीमा से जुड़े मामलों में सभी मौजूदा समझौतों और प्रोटोकॉल को मानना चाहिए। बॉर्डर के इलाकों में शांति रखते हुए ऐसी कार्यवाही से बचना चाहिए जिससे माहौल बिगड़ने की आशंका हो। चौथा पॉइंट, बॉर्डर पर स्थिति सुधरते ही दोनों देशों को तेजी से काम करना चाहिए ताकि शांति बनाए रखने और आपसी भरोसा बढ़ाने के लिए नए उपाय पूरे किए जा सकें। पांचवा पॉइंट था, स्पेशल रिप्रेजेंटेटिव मैकेनिज्म के जरिए बातचीत होती रहेगी। Working mechanism for consultation and coordination की बैठकें भी जारी रहेंगी। लद्दाख के ताज़ा तनाव के बीच में भारत चीन विवाद सुलझाने के लिए इन्हीं पांच पॉइंट्स के प्लान पर सहमति बनी है।